अब अब्रेगों सबसे बैला आप सभी को नमिश्कार जूले सबसे रेकाल केम चो सलाम वालेकुम सबको मेरे तरह से बहुत सारा प्यार और इमसीन के गरूप पे जितने भी सारे मेंबर से सबको मेरे तरह से बदाई है क्योंकि हमारे जो गरूप का जो बना है ये बहुत ही शानदार है बहुत ही अच्छा लोग बना है तो मेरा नाम आप सभी को पता है संजे नेगी मैं हिमाचल से भीलाओं करता हूं दिस्टे किनौ तो कि पूरे से बोलना नहीं आएगा तो यह मतसी का सब्सक्राइब और बेसिक पूर्च आएगा तो यह आपको पक्का करना है तो मैं आपको बहुत इंटरसिंग टॉपी लेकर आ रहा हुए और साथ मैं आपको पूछता रहूंगा और साथ के साथ मुझे जबाब भी देते रहेंगे ओके जी तो हम शुरू करते हैं ज्यादस समय में आपका वेस्ट ने करूंगा तो हम टॉपिश शुरू कर जाते हैं तो देखिए पहले में केमरा को रूटेट कर देता हूँ कि अगे कि अगे कि थोड़ा केमरा सेट कर देता हूं मैं कि अगे कि अगे तो आज हम Topic इस्टार्ट करने वाले हैं आज Topic का नाम मेरे इस्केशन में शोगर दिया है तो Topic का नाम है आज मारा वो है Pronoun हमने नाउन कम्रेट कर लिया था आज होब कि आपको नाउन सबको समझ आ गया होगा तो आज का जो Topic है वो है Pronoun और प्रोनावन को हमने बड़े ध्यान से करना है क्योंकि जो basic में करा रहा है आपको पार्ट बेसिक रहाम रखे जो main important जो चीज है basic जब तक यह basic आपको clear नहीं होगा तो आपको English बोलना नहीं आएगा English बोलने के लिए आपको पहले आपका base को strong बनाना पड़ेगा basic जो concept English के इस चीज को strong करना पड़ेगा इस चीज को समझना पड़ेगा then you can speak English very smoothly okay तो fast बोला जाएगा और English भी एकनम साफ सुत्रा English होगा बहुत ही शादर English बोला जाएगा तो आज हम topic start करने वाले हैं pronoun के बार में आज हम पड़ेंगे बहुत ही interesting topic है और बहुत ही मजा आने वाला topic है और आपका बिल्कुत ध्यान बना रहने चाहिए इस वीडियो में कहीं जाएगा में जो लाइप देख रहे हैं मुझे इसे लाइप में रही है वीडियो देखते रहे है तो आज हम topic start करते है topic का नाम है pronoun तो सबसे कहले में start करता हूँ pronoun pronoun प्रणाउंस का मतब होता है कि मैंने आपको जब पार्टो स्पीच के मिलने इंटोरेशन करया थे मैंने दियरार नाइंट एस वा पार्टो स्पीच यह बताया थे मैंने उसमें आपको नाउन किलिए मैंने करा दिया था कि noun from naming word कहते है अब जो pronoun है प्रणाउंस मतब होता है replace of noun क्या होता है replace of noun क्या होता है कोई बता सकते है replace of noun का मतब कि noun के जगे में replace करना that is called pronoun noun की जगे में replace करना इसको हम pronoun कहते है ठीक है समझरे बात को बहुत दन्यवाजी लाइव आ रहे है ठीक है तो आप मिझे बताइए replace of noun का मतब क्या होता है what do you mean by replace कोई आप मुझे live देख रहे है तो मिझे बताइए replace का मतलब क्या होता है को एक्जामपत देखे दिए मुझे कि replace of noun क्या होता है नहीं पता है कोई बाद में अभी live आई रहे हैं तो पहले में प्रा देता हूं बाकि हम कोशन से discuss करेंगे साथ के साथ ठीक है कि replace of noun का मतब होता है कि noun के जगे में उसे रखना जैसे मैंने pen को replace करूंगा मैं किसी pencil से replace करूंगा जैसे मालों यह marker है marker के जगे में अगर में pen यूज करूं तो यह मेरा replace होगा किसके जगे में marker के जगे में जो replace होगे उससे कहते हम replace तब यहां पर नाम के जगे रिप्लेस कैसा होगा जैसे मैं ने दिखा example देता हूं मैं example मैंने लिखा राम इस राम इस राम is a good boy राम क 270 तो यह हमारे राम कहा नावन है तो हम इसको replace कर सकते हैं अगर आपका में जैन्टर है तो हम यह दिखेंगे और आपका पिने जैंडर है अगर राम की जगे में मान अग들 आँती है तो राम के जगे में अगर रानि को इसे को हम कहते है इसे को हम प्रावन करेंगे इसे को हम प्रावन कहते हैं तो देखेजिए यह replace of noun is called pronoun replace of noun is called pronoun मैं इसको repeat कर रहा हूँ ताकि आप इस सीथ को द्यान से सुने और आपके दिमाग में set हो जाए ठीक है replace of noun is called pronoun तो एक्जामपल यह मिले राम is a good boy तो राम के जिए में जो place हो रहा है इसी को हम कहते हैं pronoun कहते है जो he हमारा pronoun है she हमारा pronoun है I, V, U, they जो भी हम use करेंगे वो सारे थारे pronoun है तो मैं आप इसके आगे आगे और बतातरू और दूसरी बात यह है कि pronoun को करना क्यों जरूरी है क्या हम pronoun के बिन English नहीं कर सकते हैं pronoun को क्यों जरूरी है क्या इसके बिन हम English नहीं कर सकते हैं बिल्कुल नहीं कर सकते हम, प्रोनौन के बिना हम इमीच में कोई sentence बना ही नहीं सकते हैं, बना भी देंगे तो क्या हो, आपके सिर्ण नहीं रिपीट होगा, पर उसमें प्रोनौन को कोई पैचान नहीं होगा, प्रोनौन को हम यूज इसलिए करता है, इस जिए उसको ध्यान इससी परओन के लेजे, वेरे गुड़, मैं देख रहा हूँ, याप कोन कोर नहीं आ रहे हैं, कोन को याइद गए, कोई बाद नहीं कमेंट आ जाएगा, डौन वरी। कि अब जो है प्रोनाम को यूज हम क्यों करते देखिए प्रोनाम को यूज हम इसले करते हैं स्पोस्थ मैंने कानी लिखता हूं एक में स्टोरी लिखना हूं वस्टोरों अबस विखनता मैं इसले के कि अब यूज कर लिखना हूं प्रोस मैं अखोगा रहा हुद इस अब आगे रहिए कि अशोका वाउज एन होनेस्ट कि ऑगे आंगे रिखता हूं मैं अशोका था फाइप संस क्लियर है आप छोड़ा से एक्जाम देता हूं ज्यादा बढ़ा नहीं करूंगा फिया पर तैम इस तो जाएंगा अब देखिए यहां पर मैंने स्टोरी एक चोटा सा वनस अपोन आ थाइम दियर वस फिन की एक समय की बातần है एक समय की बात है तैर कोई एक राजा था नाम के था ए Anda बहुत है इमानेz राजा है यह वहत्व हमार था पीदर सी असे पूरि पर ऐसे उяет में शती हो रहा है और उतस्रेथा रिपीट हुंड में रिपीट हो रहा है अगर mez चुल्हा है और विटी को ऊचुंगा परदें चेहाँ घुट रोखने के लिए हमें प्रणॉन को रूखने के लिए हमें प्रणॉन करना पड़ता हैं एंकर नौन को बार बार नाथँह दह रहा है इसले हमें प्रनौन करना हैries अगर आप स्ट्वूरी परते हैं लूह साथ the end to the story ओर है अधीनक्यार्स नहीं होता है , वहाँ पे आता है इसले हमेर मेरी प्रनौन शी कार घूता है थो सारी ह्क उप्रनौन आता है तो मुझे प्रणॉट क्या करना पड़ेगा, तो मुझे बार बार अशुका लिखने के जरुद्ने आपर, मुझे बार अशुका नहीं लिखना है, तो अशुका को मैं पार दूँगा, अशुका क्या है, तो यहां पर हम नगाएंगे, he, whose name was Ashuka, he was an honest king, ठीक है, यहां थो, फुल स्टॉप, अगला लिखने के लिखने क्लिए हमें, क्या करना पड़ेगा, आगे लिखना पड़ेगा, he, वह सब उप है यह को नाम्यांफंदर अब आपको समझ आ रहा होना चाहिए है तो जार बार नहीं हप तक मैं तखुंगा नहीं करते जाओंगा जब तक आपको समझने का लखी है मोटो है किंभिनोड सब्सक्राइब और बहुत ही आसान तरिफ पंगाओ आपध़ वॉड़ सोपाटओ सब्सक्राइब कर लिए अगर आप कॉपी पैन लेकर बैटे हैं तो साथ साहर नौट कर लिजिए बहुत अच्छे कमेंड आने शुरू हो किया है के पर शेयर करते है ओके अजे कमार गुडी निंग जी वेरी गुडी निंग अजे कमार जी वेरी गुडी निंग नेगी चुपनेगी यसल कॉटेल वेरी गुडी थैंक्यू सब्सक्राइब कुछ समझ आ रहा है वेरी एप्रिशेट तो यह क्यम्डी चेक कर लेता हूं आप इसे अनद रिजिता आप इसे साथ के साथ के साथ कर लीजिए जैने प्ट साथ के साथ आप इसे बहुत कर लेजिए बहुत अच्छी जी ठीक है तो यह समझ आगे आपको कि हम प्रणाउं को नाउन की रिपिटिशन गरोब निकले प्रानौन करते हैं इसे ऐसे प्रानौन की बड़ रीए और दीच को अगला हम करते हैं प्रानौन की दिसों घ्र करते हैं और इससे आपको और जाद समझ आजएगा यहां तर समझ आए आपको मुझे पता है आपको समझ आगया है और हमेशे आपको समझ आते रहेगा जो मैं करा हूँ समझ आएगा इसे में मिटा देता हूँ ठीक है अब हम बात करते हैं क्रणाउंस को जो ऑख्राइब समझ है मदंब भाइं रहुतने जिए्est न्यथ्सी करन बात में आपको पताओनेकर फशनकर चेहिस किसले करते हैं आपको ठीकी पर्णाउज होते हैं ऑ황मार भी तक — होते हैं कि आपको बैसंटे answer व सिर्ट्रियर होगा करने का ठीक है जिसा olmåla में पड़ा है नाइन कियुक्त पड़ेस सबसे पहले वह हमारा परसुनल प्रनों की है हमारा परसुनल प्रनॉंप इवेवा सबस्सक्राफ्ट प्रनौन। थर्ड़त्का रिफ्लक्सी प्रनौ। प्रनौन। प्रफ्टे आपका द्जैमॉस्रीट प्रनौ। थिप्ते आपका इंठरुगीति प्रनौ। सबस्गोब तो देखिए आपर्य कांट रणाउन की कितने टाइप से सबसे पहले देखिए परूसेनल प्रम प्र नाय है IL पैसिनल प्रंव है हिर्किन इसको परिंसरें कि अधर सबते हुब करना Еक्या थन व्लसक्ति पर प्रिंसरें है and sixth one is the indefinite pronoun, sixth one क्या है आपका, indefinite pronoun है, तो दियर आगर आपको कोई गुष्ता की, what is pronoun, then you can answer, pronoun is a replace of noun is called pronoun, and there are six types of pronoun, personal pronoun, personal pronoun, possessive pronoun, reflexive pronoun, demonstrative, interrogative, and last one is the indefinite pronoun, there are six types of pronoun, all right, are you getting my word, समझ आपको, I hope क्या को समझ आ रहा है, और साथ के साथ आप पढ़ रहे हो, pen copy लेके, तो मुझे इस से ज्यादा खुशी और कोई तनी हो सकता है, very good, एपसे से नोट कर लीजे, फिर हम बात करता है, personal pronoun की, की होता क्या है, ये चीज़े, okay, तो मैं चेक कर लेता है, with growing on Sanjay भाई, अब लेकरार सांट और प्राइस, thank you bro, I think my screen is, screen is destroyed, screen is destroyed, okay, मैं चेक कर रहा है, screen, बेज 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 लाइपी, शेक, screen check लेता है, क्या विस्टेब हो रहा है, okay, observe हो रहा है, अब चेक कर लेता है, भी, okay, आप से screen सही है, ब्रर नहीं होने चेक, काम फ्राव हो जगा, साथ साथ दिखने चेक सबको, बहुत अच्छे, कीटी है लो, okay, अब, हाँ जी, आप से screen सही कुछ साथ दिख रहा है, मैं भी विसे देख रहा हूं, तुसरे phone ले मिजी ले दिख रहा है, okay, तो screen वारा लगवा सही है, सब कुछ सही दिख रहा है, चेक कर लेता हूं, हाँ जी, not करो, copy pen रहे के बहुत है, जब मैं class में आता हूं, यानि class रगाने कर ले आ रहा हूं, तो copy pen रखना है, क्या है, तो अब हम बात करते है, persenal pnum की, आप से से note कर लिया है, बहुत आच्छे, अब हम persenal pnum की बात करते हैं, मैंने सारा मिटाता हूं भी परस्टनल प्रणावन परस्टनल प्रणावन क्या होता है अब हम आप से बात करेंगे अच्छे तरह से समझेंगे की परस्टनल प्रणावन होता क्या है तो लिख एक आप सब्सक्राइब सब्सक्राइब प्रणावन, there are two types of personal pronouns, देखिए, there are two types of personal pronouns, यानि कि यहां पर personal pronouns यह चितने types है, दो type है, कौन कौन से types है, सबसे पहले जो types है, वो है subject, क्या है जी, वो है मारा subject होता है, पहला type, और second type हमारा है, object, second type हमारा क्या है, object है, very, great, this one is the second, two types of personal pronouns, subject and object, हमने पीछे बात किया था, पीछे मतलब कि जब मैं आपके साल लाइव आया था, और image के बारे में आपको introduction दिया था, तो उससे में मैंने बताया था आपको कि subject क्या होता है, object क्या होता है, अगर आपको यान है, अगर आपने में वीडियो को देखा है, तो मुझे comment करके बताये कि subject or object क्या होता है, कोई example देखे देखे, subject क्या होता है, और object क्या होता है, इसके example चाहिए, मुझे recognition ही चाहिए, मैं सिफ example चाहिए, तो example से मुझे clear बजाएगा कि आपको समझाया है, आपने दिया वीडियो को देखा है, और नहीं देखा है, तो आप एक बार देख लिजिए, MCM के जो गुरूप है, इसमें पहला जो जब मैं फर्स दे आया था, इंट्रोलेक्शन करया था इंग्लिश का, तो वहाँ पर मैंने subject and object के बारे में कराया है, ठीक है, अगर आपको नहीं देख रहा है, तो मैं भी करा देता हूँ, नुट आ रहा हू और object का होता है से example दीजी आप मुझे, कोई भी example देख रहे हो, मैं चेक कर रहा हूँ, मैं आपको comment चेक कर रहा हूँ, look at this, comment चेक कर रहा हूँ, हाँ please, subject and object के example कोई नहीं नहीं है, subject and object के example दीजी, सब्सक्राइब देखे हैं एसं अ किम्मरा कैम्हेर और किम्म सपीं hm कि सब्सक्राइब अब जोन करूंगा तो फिरा मुझे न कि सब्चेट चोन को नेजिए सब्जेक्टिफ प्रोनाउन डेट एक्ट एज सब्जेक्ट एग्जांपल आई यू बहुत अच्छे वेड़ी ग्रेट बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी है जी अब में केम्रा सेट करों थोड़ा जाँ परिशान कर दिया आप आप तो सोल्डमार होगाए आपको बहुत अच्छे आपने एक्साइब सब्लाइब के बारे में इस सब्लेंट आपने बता हूं किस अगर मालो आप पड़े लिखे है जो जो पड़े लिखें हो अनको पता है सेयट क्या है अप मांनों कि श्को सब्सक्राइए यह समझ现在 हमें पढ़ए गख़री में भीडिंधी के समझाना पढ़ेगा कि subject होता क्या है subject मतब होता है जिनके बारे में हम बात करते हैं जिनके बारे में हम बात करते हैं या फिर कोई ऐसा बंदा जो काम करने वाला होता है क्या करने माला हुआ है या फिर आप इसके बारे में आप बात कर रहा है उसी को हम सजट कहते हैं कैसे करते हैं जी सर बताइए देखिए जी कैसे करते हैं जैसे मैंने कहा कि राम गर गर जाता है राम गर जाता है पर रहाँ आटको है लो यह किसके अभर बात हो रहा है यानि इसके बारे छोट है। कि जो action करता है action मतलब कि जा रहा है घर जा रहा है कौन जा रहा है अगर आप रहा दो तो यहां पर कोई subject नहीं होगा तो बिना सब्जेक्ट का sentence कैसे बनाएंगे हम इस पॉसिब और नौट अभी हम basic sentence बनाएंगे तो हमें बिना काँ जाता है तो जिसके बाइब न हम बात करते हैं उसे हम कहते हैं subject केते हैं जो action करते हैं क्रिया करने वाला है उसे को हम क्या कहते हैं सब्जेट कहते हैं तो यहां पर राम क्या है क्रिया करने वाला है एक्षिन करने वाला है इसे हम भी से कहेंगे सब्जेट कहेंगे और जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं तो राम के बारे में बात कर रहे हैं तो राम माले क्या object का मतब होता है कि subject के बारे में आप क्या बात कर रहे हैं या फिर आप वो सकते हैं कि subject action क्या कर रहा है और ज़पर की सब्जेट के बारे में क्या बात कर रहे हैं यानिकि सब्जेट क्या एक्षिन कर रहा है वो हमारा ऑपजेट बताता है ऑपजेट क्या है कि सब्जेट के बारे हम बताता है कि सब्जेट क्या एक्षिन कर रहा है अब यहां पर देखिए राम जो है एक्षिन कर रहा है जाना तो आना जाना एक्षिन हो गया यह जा रहा है तो कहां जा रहा है यह गर जा रहा है तो गर हमारा क्या होगा जी ऑब्जेक्ट होगा तुम क्या हो रहा है मगर कहां जा रहा है राम जिसके बारे हम बात कर रहे है राम के बारे में बात कर रहे है राम जा रहा है मगर कहां जाता है राम गर जाता है तो गर हमारा क्या होगा तो हम इसे define कर सकते हैं receive इसे हम कर सकते है receive action of the work receive action of the work में तरकी जो work के बादा है कि work कैसा वादा उसको receive हो रहा है action receive action और action करता है मगर क्या कर रहा है action कहां के लिए गड़ जा रहा है आ रहा है यह आशकर आहे सदस्दा देख रहा है यह सारग पूछ आपके आपे बितान है कि action कहा हो रहा है ड rulers क colon he a tradelle 7 ज़िश्चन आ रहा है वहाँ चाह 250 जब्झत को मैं कर रहा है और ऑट बताता है तो यह आपको example में ने बता दिया है, तो यहां पर गर हमारा क्या होगा, object होगा, बाती जाता है, आना जाना यह हमारा action होगा, work होगा, clear होगा, very good, तो यह हम लिख सकते हैं, यहां पर action लिख सकते हैं, या फिर आप इसे action भी आप लिख सकते हैं, इसमें कोई problem की कोई बात न यह example देता हूँ, आपने मुझे बताना है कि उसमें subject क्या है, और object क्या है, ठीक है जी, बहुत अच्छे, comment चेक करता हूँ, मैं साथ में साथ, comment भी चेक करना जरूए है, अजे, we are watching sony tv, we are watching sony tv, we is subject, object is watching sony tv, bro, very nice object आपका है, watching sony tv, watching sony tv तो ठीक है, मगर यहां पर जो watching र आपका हमारा action होता है, तो action यह object नहीं होगा, bro, आपने बहुत असी push-ish किया, यहां पर sony tv आपका, object होगा, sony tv आपका, object होगा, watching object होगा, watching action है, work है, तो यह आपका helping work भी लगा वहाँ इसमें, main work का use होगा है, even plus ing watching, ing लगा है, to fourth form का use हो रहा है, to watching आपका, इसमें क्या हो आपका object होगा, work होगा, object आपका sony tv होगा, बहुत अच्छी बात है, हम sony tv देख रहे हैं, तो भी हमारा subject है, और sony tv क्या होगा, आपका object होगा, सिखेंगें, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी आपको, मैं examper देने वाला हूँ, यहां से देखिए, हाँ, अब यह आपको समय आगया, अब इसे मिटा देता हूँ, मैं, subject and object के बारे में पता चल गया है, बहुत अच्छी दी, बहुत नाइस, अच्छा रख रहे हैं, आपको सिर रहे हैं, बहुत बढ़िया, अब examper देखिए, दो examper दे रहा हूँ, राम इर्स आ आ अगो, राम गोष्टू, राम गोष्टू, राम गोष्टू श्मला, यह एक्जापल देखिया है, राम इर्स आ महेंगो, राम गोष्टू श्मला, अब इसमें आप मुछे पटापट कमेंट पीजे, जल्दी कर देखिए, सब्सक्राइब कि sudi कि म सब्सक्राइब कि अज़िए और अच्छे इंट्रेस्टिक आने वाला थी आगे बताईए कमेंट पर लिजिए शाबश आज लाइप बहुत कम लोग आये हैं लाइप दिशने के लिए कम आये हैं आजे कममार अजमार अच्छे कता है怎麼 Tirum कि षी में दिशन पर लिज Compass अज्वक्ष नगा सबचे को कर से ईचे और अडल सब्चे कमार सब्चे बहुत नाइस ब्रेश और सब्चे क्वेल सब्चे जेख नॉसी सब्चे एइड़ कॉज़ पसके इस बताइए सेकंड बताइए सेकंड बताइए अ कि सब्जेक राम एड और पीजिए श्रम बहुत इच्छे अब यहां पर यहां पर यहां पर मैं पूस्त एक मैं कॉछा वे आए इसेंट में हम जब भी structure माक क्या है नहीं दिखते हैंगे बट इसमें नय चीज़ेश कढ़़ेंगे यहां पर हम एड़ करेंगे कैसे देखिए अब यहां पर क्या है राम क्या है राम सब्जेक्ट है और मेंगू क्या है हमारा ऑब्जेक्ट है ठीक है यह मेंगू हमारा ऑब्जेक्ट है यह आपकर सही है सेकिंड वाले में राम हमारा क्या है सब्जेक्ट है और शिम्ला यहां आपको करते हैं आपजेक्ट तो यह गलत है शीमा इस दो पर औजेक्ट आप सोचेएं कि कि जाओगे शीम आ अध्या यहांपर नहीं है यहां पर शीमला आये देली आये स्कूल आये रहाँ वह अब जेक्ज नहीं होगा तो क्या होगा पुछे कमेंटर के पुछे ना क्या पूछे आप मुझे चल्के पताएं शाबाश कमेंडर पूछे यहां पर क्या है यह सेंटेज में क्या होगा नेगी सांशु सब्जेक्ट राम सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट नेगो बहुत अच्छे वेरी नाइस यहां ठीक है बड़ यहां पर शिम्ला इस नॉट ऑब्जे रही हिए नाथ हो यह इस ने लिकिता है यहां पर और नहीं है डाली तो भूपजट ना особज़एक्ट है किय में पूछ है अब क्यूल के जोटेंबरों कि यहां पर शिम्ला है यह सब्जेक्ट नहीं है यह हमारा है का प्लेए मेंट एक होता हमारों कॉंप्लेमेंट होता है और यह हमारा होता है यह होता हमारा O, B, J, E, C, T, Object, Compliment and Object, आपने सुना होगा, कि नहीं सुना, नहीं सुना, तो आज सुनीजिए, Subject plus V, Work plus Object, Compliment, Object and Compliment, Object जो है, कुछ और होता है, Compliment का मतलब कुछ और होता है, अब यह क्या होता है, मैं आपको बताता हूँ भी, उसे देखेजिए, प्रोणाम के अंदर हम यह सब को सीख रहे हैं, ऐसा प्रोणाम आपको बूक में नहीं मिलेगा, जहां पर आपको Subject और Compliment, Object और Compliment के अबारे में बता रहा हो, तो यह बूक में मिलेगा नहीं, क्यूंकि यह concept बहुत तो इंट साफसदा कबड़े पैनते हैं, नादोंके रहते हैं, वैसे English लेगना Fresh Units है, यहाँ पर क्या है, यह हमारा Compliment नहीं है, यह हमारा Compliment है, और यह हमारा Object है, आप कोशन यह है कि Sir, यह Mango Compliment क्यों नहीं है, यह Object क्यों नहीं है, जहीं मैं आपको अब भी बताने मारा हूँ, तो इ यह से पहले Erase कर देता हूँ, देखिए, वीडियो को आपने ध्यान से देखना है, कि Object Compliment क्या होता है, अब इस यह वीडियो को ध्यान से देखना है, टेकिया, Object and Compliment, Object and Compliment, इसो Compliment बोलना, इसका pronunciation ध्यान से करना भाईयों, बाईयों, बैनों, जितने मेरे Sir, मैं, जितने सब मैं चोटे students, जो college पढ़ने वाले school में पढ़ने वाले students है, तो ध्यान से देखना है यहां पर यहां पर हम इसको प्रुनांस क्या करेंगी, Compliment, क्या करेंगी, Compliment, Compliment का मतबद है किसी के तारिफ करना, प्रसंसा करना, किसी को कमेंट करते है, कॉम्प्लिमेंट करना, पर कमें क्या है, Compliment कुछ और है, और यह Compliment कुछ और है, यहां पर बहुत सारा अलग अलग है, तो इंगनिश को त्यान से समझना है, इसका फ्रुनांस क्या होता है, बर इसका थ्वरा सा प्नानसिशन अलग है, Object का मतब्द क्या होता है, and Compliment, इसको बोढ़ने है, Compliment, अब देख़ें अबनेता बने Lorisya उल्टम क्या होता है उसके पड़ता है जिसके प्रवा तेक्ट मांतल बहुता है लिए दुनिया कोई भी चीज दुनिया का कुई भी चीज आप उसे लेकि नियर के यह लेए दिमाब मेहँको काम आएगा दुनिया का कोई भी चीज जिसने प्रबावा पड़ता है मैं कवे चीज इस पर फड़ता है उसे हम कहते हैं ऑपजेट कहते हैं तो क्या होगा object होगा दुनिया का कोई भी चीज बड़ा से बड़ा कोई भी चीज क्यों ना हो जिस पर प्रवाव पड़ता है उसे ही हम क्या कहते हैं object कहते हैं जिस पर हमारा प्रवाव पड़ता है देखो जैसे मैंने कहा कि राम इर सा मैंगो राम ने क्या खाया राम ने मैंगो खाया राम ने स्पोस करो यहां से इतना मैंगो खाड़ दिया तो इससे प्रवाव पढ़ा की नहीं पढ़ा देखो कितना कम हो गया यहां से राम ने क्या कर दिया इफैक्ट पढ़ यहां यहां पर यहां पर प्रवाव पर्भाव पर्था है उसे हम कहते हैं आपजय कहती हैं जिहां से सुननीं है इंतक आपको कहिने मिलागा ज्शना है सब्सक्राइब छेफ्च समझना है कि जिस ते प्रभाव परता है वो हमारा झाट होता है जिसमे कोई प्रवाइभाब निया है वो हमारे क्या होता है आपको समय आरहे बात देखिए कि जिस प्रवाब पड़ता है वो हमारा ऑगजेट होता है और जिस पर कोई प्रवाब निया पड़ता है us大家都 कहते है क्या कहते है इसमर 0 प्रवाब यहले के औरिकी ओधर दि Appreciate इसमें कोई प्रवाभा नहीं परता है उसे हम कके । कॉम्स li कारके लाएगा, शिम्ला को उठाके ले गाएगा, नहीं न, यानि कि कॉम्पलेमेंट का मतलब जिस पर कोई प्रभाव ना पड़ता हो, दूसरी बात यह है, इसकी कोई पैचान नहीं होती है, कोई बनावटी नहीं होती है, कि आपको पताए शिम्ला कैसा है, शिम्ला कैसा है मतलब दिखने में कैसा है, देखो मैं मेरे नाम के संजय है, मैं दिखने में कैसा है, मैं दिखने में वैसे दिख रहा है आपको, face है, hair है, shirt कर रहा है, हाद माल कर रहा है, मैं दिखने मेरी पहचान है, बट आप बताए ये शिम्म्ला की पहचान कैसी है, शिम्म्ला कैसा दिख जिसकी कोई पैचार ना हो जिसकी कोई बनामरी ना हो उससे हम कहते हैं कॉंप्लेमेंट कहते हैं क्या कहते हैं सर कॉंप्लेमेंट